नमस्कार। सर्दियाँ शुरू हो चुकी है और सर्दियाँ शुरू होते ही हम कर देते हैं तिल का इस्तेमाल स्टार्ट, क्योंकि तिल गर्म होता है तो हम इसे ठंड में इस्तेमाल करते हैं। शरीर को गर्म रखता है, भरपूर कैल्शियम और फाइबर होता है। तो तिल आपने गज्जक या तिल पट्टी के रूप में खाया होगा। आज हम बनाएंगे इसे ब्रेकफास्ट या लंच, डिनर, कभी भी आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। कढ़ाई को लो टू मीडियम फ्लेम पे गरम कर लेंगे और उसके बाद मीडियम फ्लेम पे इसकी भुनाई करेंगे। गैस का flame low to medium set कर देंगे, क्योंकि तिल भूनते वक्त हमें ध्यान रखना है कि जलना नहीं चाहिए। अगर तेज़ आंच पे भुनेंगे तो तिल का जो जल जाएगा और उसका टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो इसे लगातार चलाते रहेंगे, इसे हमें भुनना है। भुनने पर तिल हल्का सा फूल जाता है और कलर चेंज हो जाएगा। इस बात का ध्यान रखें, इसे बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, वरना इसका टेस्ट चेंज हो जाता है। तो तिल का कलर चेंज हो गया है और तिल के दाने हल्का हल्का फूल चुके हैं। इसे हमने एक प्लेट में खाली कर लिया है। अब हमने इसे करना है ठंडा, और ठंडा करने के बाद हम इसे डाल लेंगे मिक्सर जार में। अब हमें इसे ग्राइंड करना है, लेकिन हम इसे पल्स मोड पे चलाएंगे, चलाएंगे, रोकेंगे, चलाएंगे, रोकेंगे। बस दो बारी में ही ये दरदरा सा पाउडर तैयार हो जाता है। अगर आप ज़्यादा मिक्सर चला देंगे तो तिल जो है तेल छोड़ देते हैं, तो इस बात का ध्यान रखें। हरा धनिया डाल लेंगे दो बड़े चम्मच, एक चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, आधा चम्मच हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, एक मिर्ची का इस्तेमाल किया है मैंने। आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो मिर्ची ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। स्वादानुसार डाल लेते हैं नमक और एक बारीक कटी हुई प्याज। प्याज ऑप्शनल है, वैसे प्याज का इस रेसिपी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जो लोग प्याज नहीं खाते वो इसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इसे ड्राई ही मिक्स करेंगे पहले, क्योंकि प्याज में भी मॉइस्चर होता है और धनिया में भी। तो ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा सा पानी डालेंगे और एक आटे का पेड़ा ले लेंगे परांठे के लिए। तो साइज़ आप छोटा बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हैं। पेड़े को एकदम गोल बना लेंगे और आटे से डस्ट कर लेंगे। इस तरह हाथों से इसे फैला लेंगे। अगर आप हाथों से नहीं फैला सकते तो इस तरह चकले पे रखें और बेलन से थोड़ा सा फैला लें और उसके बाद हम इसे इस तरह कटोरी की तरह इसमें भरेंगे मसाला। तो ये तैयार होगा हमारा til ka prantha. तो परांठे में जितना आपने आटा लिया है उतना ही हमें मसाला भरना है, तभी परांठे का टेस्ट अच्छा आता है। इसे हल्का सा अंगूठे से दबा लेंगे और इस तरह चारों तरफ से इसे पैक कर देंगे और एकदम गोल बना के हाथों से इसे इस तरह दबा लेंगे। और अब आप इसे चकले पे हल्के हल्के हाथों से दबाएं ताकि इसमें जो एयर है वो अच्छे से निकल जाए। सूखे आटे से डस्ट कर लेंगे और अब हम इसे एक बड़े परांठे की तरह बेल लेंगे। हल्के हाथों से हमें इसे बेलना है। तो इसे हम थोड़ा मोटा ही रखेंगे क्योंकि स्टफिंग वाला परांठा है। तो लीजिए, तैयार हो गया हमारा तिल का परांठा। और एक और स्टाइल से मैं बनाना बता देती हूँ। पेड़ा बनाएंगे और एक बड़ी सी रोटी बेल लेंगे। इस तरह जितनी बड़ी बेल सकते हैं उतना बड़ा हम इसे बेल लेंगे। और इस पर दो से तीन चम्मच जो हमने मसाला तैयार किया है वो फैला लेंगे इस तरह से। साइडें हमने खाली छोड़नी है, मसाला बीच में ही रखना है। इक्वली स्प्रेड कर देना इसे हमें। और अब एक चाकू लेंगे और छोटा सा इसमें कट लगा लेंगे और इसको ऐसे ही फोल्ड करते जाएंगे। इस तरह हमें इसे गोल गोल घुमाते जाना है और लास्ट कॉर्नर तक लेके जाना है। और अब हम इसे ऊपर से ऐसे दबाएंगे तो बिल्कुल ये ऐसे दबा के इसे प्रेस कर लेना अच्छे से और सूखे आटे से डस्ट कर लेंगे और फिर से इसे परांठे की तरह एकदम गोल हम बेल लेंगे। तो जो भी आपको इजी लगे उस टेक्निक का आप यूज़ कर सकते हैं। तवा मैंने पहले से गर्म किया है मीडियम हीट पे। और अब हम इसे जैसे ऊपर का लेयर ड्राई होगा तो इसे पलट लेंगे और इस तरह से मैं इस ड्राई बना रही हूँ। आप इसे कपड़े से या स्पून से इस तरह से दबाएंगे तो ये थोड़ी देर में ही देखिए फूलना स्टार्ट हो जाएगा। और अच्छे से दोनों तरफ से कॉर्नर टू कॉर्नर हम इसे सेक लेंगे अच्छे से मीडियम हीट पे। तो लीजिए तैयार हो गया हमारा तिल का परांठा। अब आप इसे फ्रेश मक्खन, घी के साथ, दही के साथ जैसे चाहें आप खा सकते हैं। और इसे आप तीनों मील में कभी भी खा सकते हैं, जैसे डिनर में यूज़ कर लीजिए। आप चाहें तो इस तरह से ऑयल भी लगा सकते हैं, हल्का हल्का ऑयल लगा के, और इस तरह स्पून से हम इसे दबा के साइडों से, सिर्फ साइडों से हम थोड़ा थोड़ा तेल लगाएंगे, बीच में कम ही लगाएंगे क्योंकि तिल में बहुत ज़्यादा तेल होता है और तिल का तेल बहुत हेल्दी होता है। लीजिए तैयार हो गए परांठे। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.